Big billion day sale पर इतना क्रेजी प्राइस के साथ iPhone 15 और 15 प्लस मिलने वाले हैं और इसका मैं आपको रिव्यू देने वाला हूँ आठ महीना यूज करने के बाद। और इससे पहले भी हम आईफोन यूज करते आ रहे हैं और मैंने इसमें कुछ खासियत देखी थी जिस वजह से इसको खरीदा था। मेरा क्या एक्सपीरियंस रहा है वो आपके साथ शेयर करने वाला हूँ इन आठ महीने में। इसकी जितनी भी कमियां है ना वो एक एक चुन के आपको बताने वाला हूँ। इसके अलावा सेल में इसको सबसे सस्ता कैसे खरीद सकते हो उसके बारे में भी डिटेल एनालिसिस करेंगे। अब देखो, सबसे पहले इसके डिजाइन के बारे में बात करूँ ना, iPhone 15 जो है ना वो आउटडेटेड होने वाला है। देखो iPhone 16 जो आएगा वो वर्टिकल कैमरे के साथ आएगा, तो दूर से कोई आपका आईफोन देखेगा तो वो समझेगा आउटडेटेड आईफोन है, 13 होगा, 14 होगा या 15 होगा। अगर देखो ये चीज़ आपको मैटर करती है तो मैं बता रहा हूँ, बाकी ये चीज़ इतनी बड़ी नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने आपको बता दिया है क्योंकि आईफोन 13, 14 और 15 कवर के साथ जो है ना सेम ही लगता है, दूर से ऐसा पता नहीं चलता ये 13 है, 14 है या फिर 15 है। बाकी यार कलर इन्फ्यूज्ड ग्लास मिल जाता है जिस वजह से मैट फिनिश मिल जाती है। और अगर आपको एप्पल लोगो दिखाने का शौक है वो आप नहीं कर पाओगे क्योंकि इसमें एप्पल लोगो इतना ज़्यादा हाईलाइट होकर नहीं दिखता जितना 13 और 14 में दिखता है। तो ये एकदम पास से देखने में आईफोन लगता है, मतलब इसका लोगो वगैरह दिखता है। बाकी इसके एजेस जो है वो थोड़े कर्व्ड है जिस वजह से इन हैंड फील काफ़ी अच्छी आती है। अगर बिना कवर के यूज़ करना चाहते हो फ़ोन को तो ये काफ़ी अच्छी आपको इन हैंड फील दिला सकता है। इसके अलावा भाई टाइप सी पोर्ट मिल जाता है, आप किसी भी एंड्रॉइड फ़ोन के चार्जर से भी चार्ज कर सकते हो, आप कोई से भी चार्जर से चार्ज कर सकते हो टाइप सी वाला। ऐसा नहीं है कि पर्टिकुलर सर्टिफाइड होना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं, कोई से भी चार्जर से चार्ज कर सकते हो। मैं इवन अपने मैकबुक के चार्जर से भी चार्ज करता हूँ और ये काफ़ी बढ़िया तरीके से फास्ट चार्ज हो जाता है क्योंकि वो 30 वॉट का चार्जर है और कहीं ना कहीं आईफोन जो है ना 15 सीरीज़ ये 20 वॉट से ज़्यादा चार्जिंग को सपोर्ट करता है। हालांकि इसमें 20 वॉट एप्पल बोलता है लेकिन उससे ज़्यादा स्पीड से ही चार्ज हो जाता है। इसके अलावा डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिलता है और ये जो स्पीकर्स है ना भाई ये बूम बूम बेस आपको फील कराता है। अगर आप एकदम शांति में बैठे हो ना तो भाई डांस भी कर सकते हो, एकदम बेस फील होगी। ऐसे छन छन वाले स्पीकर्स नहीं मिलते, एकदम बढ़िया बेस वाले आपको स्पीकर मिलता है। बाकी डिस्प्ले के बारे में बात करूँ ना तो ओलेड डिस्प्ले मिलती है और iPhone 15 में आपको 6.1 इंचेस की और iPhone 15 प्लस में 6.7 इंचेस की डिस्प्ले मिलती है। मेरे पास iPhone 15 प्लस है ये, तो दोनों की जो डिस्प्ले है वो काफ़ी तगड़ी है। बस जो मेजर डिफरेंस है वो डिस्प्ले का ही है, बाकी दोनों फ़ोन सेम है और कोई डिफरेंस नहीं है इनमें। तो इसके डिस्प्ले में आपको डायनेमिक आइलैंड मिलता है जो कि लेटेस्ट आईफोन की फील दिलाएगा आपको। डायनेमिक आइलैंड वाले सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं। बाकी ओलेड डिस्प्ले है, डार्क मोड पर आपको काफ़ी बढ़िया Battery बैकअप मिलेगा और लो लाइट में एकदम डार्क जो सीन है बैकग्राउंड है वो एकदम डार्क दिखता है। बाकी परफॉर्मेंस के बारे में बात करूँ ना तो इसमें आपको ए सेवनटीन बायोनिक चिप मिलती है जो कि काफ़ी तगड़ी है। भाई परफॉर्मेंस तो एकदम धाकड़ मिलती है, दो साल बाद भी एकदम तगड़ी परफॉर्मेंस देगा ये आईफोन। बाकी इसमें आपको सिक्स जी बी रैम मिल जाती है जो कि अच्छी है, मतलब एंड्रॉयड के कंपैरिजन में ज़्यादा अच्छी ऑप्टिमाइज़ होती है। लेकिन यार मेरे साथ आईफोन 13 के साथ भी ऐसा ही रहा है, iPhone 15 प्लस के साथ भी यही रहा है कि कभी-कभी ना काफ़ी सारी एप्लीकेशन रिफ्रेश होती है। मतलब जैसे मेरे पास व्हाट्सएप पर कोई नोटिफिकेशन आया, मैं उसका रिप्लाई करने के लिए व्हाट्सएप पर गया और वापस से यूट्यूब पर आया। अगर मैं यूट्यूब पर वीडियो देख रहा था ना, तो वापस से अगर मैं यूट्यूब पर आऊँगा तो यूट्यूब फिर से लोड हो जाता है। तो ये भाई पता नहीं क्यों होता है और लोग बोलते हैं काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइज़ है, ये है वो है, लेकिन मेरे साथ आज तक ऐसा हुआ नहीं। हालांकि काफ़ी सारी एप्लीकेशंस ऐसी भी है, काफ़ी बार ऐसा भी होता है कि दो दो तीन तीन दिन पुरानी एप्लीकेशन भी खुली रहती है, वो रिफ्रेश नहीं होती है। बाकी आप BGMI में गेमिंग वगैरह करते हो तो भी एकदम तगड़ी परफॉर्मेंस मिलेगी, एकदम 60 FPS मिलेंगे। हालांकि इसकी डिस्प्ले जो है वो 60 हर्ट्ज़ की है, तो आपको मैक्सिमम 60 FPS ही मिलते हैं, वो भी कांस्टेंट मिलते हैं। बाकी ग्राफिक्स वगैरह भी हाई अनलॉक मिलती है। BGMI में कोई दिक्कत आपको नहीं आने वाली है। अब बात करूँ उसकी हीट मैनेजमेंट, जो कि काफ़ी बड़ी इशू है भाई। ये जो है ना एंड्रॉयड वाले, ये काफ़ी तगड़े तगड़े हीट मैनेजमेंट के सिस्टम देता है, कूलिंग सिस्टम दे दिया, water cooling system, vapour chamber cooling system, लेकिन एप्पल ने आज तक ऐसा कुछ नहीं करा। ये काफ़ी ज़्यादा हीट होता है अगर आप गर्मियों में आउटडोर में इसको यूज़ करते हो तो। नॉर्मल यूज़ में काफ़ी ज़्यादा हीट होगा ये आउटडोर में, गर्मियों में, वो भी इंडिया की, वो भी खासकर नॉर्थ इंडिया की गर्मी में। इसके अलावा अगर आप इसको चार्जिंग पर लगाओगे तो भी काफ़ी तगड़ा हीट होता है। इवन इसकी चार्जिंग रुक जाती है 80% पर अगर ये फ़ोन ज़्यादा हीट होता है तो। पहले आपको फ़ोन को ठंडा करना पड़ेगा, उसके बाद ही 80% से ज़्यादा इसकी चार्जिंग कर पाओगे, वरना 80% से ऊपर ये चार्ज नहीं होगा। इसके अलावा अगर आप आउटडोर में फोटोग्राफी वीडियोग्राफी करो तो भी काफ़ी ज़्यादा हीट होता है। अगर इसको विदाउट कवर यूज़ करेंगे ना तो उसका फ्रेम जो है वो एल्यूमिनियम है, मतलब मेटल का है, तो उसको टच करके देखना काफ़ी ज़्यादा गर्म फील होता है। बाकी Battery बैकअप के बारे में बात करूँ ना तो iPhone 15 अच्छा Battery बैकअप देता है, मतलब आपका पूरा दिन निकल जाएगा अगर आपका नॉर्मल यूज़ है तो। बाकी गेमिंग वगैरह कर तो, फोटोग्राफी वीडियोग्राफी तो दिन में दोबारा चार्ज करना पड़ जाएगा। लेकिन ये नहीं है, आपने सुना होगा आईफोन में Battery, भाई वो ज़माना दूसरा था, आईफोन 6 7 वाला ज़माना था, ऐसा सीन तब रहता था। लेकिन आईफोन 13 और 13 के बाद के जितने भी आईफोन है तगड़ा Battery बैकअप मिलता है। इवन अगर आप iPhone 15 प्लस को लेंगे ना तो ये तो बहुत ही खतरनाक Battery बैकअप देगा। इवन इस प्राइस के जितने भी फ्लैगशिप एंड्रॉइड है ना उनसे भी ज़्यादा Battery बैकअप देता है, मतलब सबसे ज़्यादा Battery बैकअप देने वाला फ़ोन है ये iPhone 15 प्लस। तो अगर आप गेमिंग वगैरह भी करते हो, फोटोग्राफी करते हो तो आपका हो सकता है शाम तक डाउन हो जाए, आपको दोबारा चार्ज करना पड़ जाए। अदरवाइज नॉर्मल यूज़ में भाई डेढ़ दिन तक आप इससे गुजार सकते हो। अब देखो कैमरे के बारे में बात करूँ ना, इसमें आपको डुअल कैमरा सेटअप मिलता है, लेकिन भाई काम ये तीन कैमरे का करता है। इसका जो अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा वो नॉर्मल 12 मेगापिक्सल का मिलता है, जो कि पुराने आईफोन्स में मिलता था। लेकिन इसका जो 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है ना भाई, ये टेलीफोटो कैमरे की तरह भी काम करता है, मतलब 2x जूम मिलता है इसमें, जो कि ऑप्टिकल क्वालिटी वाला जूम कर पाता है। मतलब हालांकि करता वो डिजिटल जूम है, लेकिन उसको ऑप्टिकल क्वालिटी वाला ही बोलते हैं क्योंकि सेंसर हाई रिजोल्यूशन का है। इवन 3x भी हो जाता है, लेकिन 3x में थोड़ी क्वालिटी लॉस हो जाती है। तो अगर आप पोर्ट्रेट शॉट लेंगे ना तो उसमें टू एक्स का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको बिल्कुल फील आएगी कि डीएसएलआर जैसे फोटोज आप ले रहे हो या फिर किसी टेलीफोटो कैमरे से फोटो ले रहे हो। इसी तरह सिनेमैटिक मोड में भी टू एक्स मिल जाएगा, इवन थ्री एक्स भी मिल जाता है सिनेमैटिक और पोर्ट्रेट मोड में। इसकी हमने डिटेल में वीडियो बना रखी है, जाकर देख सकते हो। बाकी फ्रंट कैमरा 12 मेगापिक्सल का मिल जाता है और ऑटो फोकस के साथ आता है, तो फ्रंट कैमरा भी अच्छा है, लेकिन भाई फ्लैगशिप एंड्रॉइड फोन में इससे बेटर आपको फ्रंट कैमरे मिल जाता है। इसके अलावा एचडीआर काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव मिलता है। अगर आप पुराने आईफोन से कंपेयर करके देखेंगे तो एचडीआर में आपको फ़र्क दिखता है, ये काफ़ी अच्छे एच डी आर फोटोज़ ले पाता है। बाकी सॉफ्टवेयर के बारे में बात करूँ ना तो iOS 18 का अपडेट इसमें आ ही जाएगा, तो लंबे टाइम तक iOS 18 चलने वाला है। iOS में काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स जो होती है वो आपको बाकी वीडियोस मिल जाएगी, वो देख लेना। लेकिन काफ़ी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुके हैं, जैसे कि ऐप लॉकर मिल जाएगा, ऐप हाइड करने का ऑप्शन मिल जाएगा, इवन कॉल रिकॉर्डिंग भी आ चुकी है, लेकिन iPhone 15 प्रो और प्रो मैक्स में, क्योंकि सबसे बड़ी जो इशू होने वाला है इस आईफोन के साथ वो है एप्पल इंटेलिजेंस। मतलब जितने भी एआई के फीचर्स है वो इस आईफोन में नहीं मिलेंगे, सिर्फ iPhone 15 प्रो और प्रो मैक्स या फिर लेटेस्ट आईफोन 16 सीरीज में मिलेंगे। और ये जो एआई का फीचर है ना, इसमें कॉल रिकॉर्डिंग का भी फीचर इन्होंने दिया हुआ है, तो कॉल रिकॉर्डिंग आपको इस आईफोन में नहीं मिलेगी। तो भाई एप्पल इंटेलिजेंस के जितने भी गैलरी में फ़ोटो से इरेज करने वाला फीचर हुआ या फिर राइटिंग टूल हुआ, जितने भी एआई फीचर्स है भाई नहीं मिलेंगे। ये भाई काफ़ी मेजर प्रॉब्लम है इस आईफोन के साथ। बाकी अब इस आईफोन की प्राइसिंग के बारे में बात करूँ ना, तो प्राइसिंग बताने से पहले बता दूं, हमारा महालूट बाई के के करके टेलीग्राम चैनल पर, जिसमें डील्स और Loot Deals हम भाई शेयर करते हैं, जितने भी सेल चलती है या फिर नॉर्मली Loot Deals, भाई निन्यानवे रुपए में टी डब्ल्यू एस ईयरबड्स भी मिली है, मैंने शेयर करी, लोगों ने खरीदी भी है, तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वो जाकर ज्वाइन कर लेना, काफ़ी तगड़ी लूट डील मिलने वाली है। दूसरी चीज़ ये, अगर आप इस आईफोन को सबसे सस्ते प्राइस पर खरीदना चाहते हो तो आपको काफ़ी सारे क्रेडिट कार्ड्स पर डिस्काउंट चलता है, 2000, 3000 इस तरह से। तो अगर आप इसको सबसे सस्ते प्राइस पर लेना चाहते हो तो क्रेडिट कार्ड का अभी से जुगाड़ कर लो, सारी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जिन जिन क्रेडिट कार्ड पर डिस्काउंट आपको मिल सकता है सेल पर। तो अगर आप उनको जाकर अभी अप्लाई करेंगे तो आराम से सेल के टाइम से पहले पहले आपका पास कार्ड आ जाएगा और उसका यूज़ करके आप आराम से डिस्काउंट ले सकते हो। और एक और चीज़ है, सस्ते प्राइस पर लेने के लिए मेंबरशिप ले लेना, क्योंकि ये Flipkart पर आने वाला है, तो Flipkart की मेंबरशिप आपके पास होनी चाहिए, क्योंकि मेंबर्स के लिए एक दिन पहले सेल स्टार्ट होगी और उसी टाइम सबसे कम प्राइस होता है, उस टाइम जो है सबसे मिनिमम प्राइस होगा, साथ में आपके पास क्रेडिट कार्ड होगा तो और एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा, तो मिनिमम प्राइस पर आप iPhone 15 या फिर 15 प्लस ले पाओगे। क्योंकि बाद में जो है ना प्राइस बढ़ जाता है, 2 घंटे बाद अगर आप आईफोन लेंगे तो प्राइस बढ़ जाएगा। और नॉर्मल कस्टमर्स के लिए जो अगले दिन सेल स्टार्ट होगी उसमें आपको महंगा आईफोन मिलेगा। अब बात करूँ प्राइसिंग की, तो इस आईफोन का जो प्राइस होने वाला Flipkart big billion day sale में वो 50,000 मिलेगा इंक्लूडिंग ऑल डिस्काउंट्स। और iPhone 15 प्लस का जो प्राइस होगा वो लगभग 60,000 होने वाला, बैंक डिस्काउंट इंक्लूड करके बता रहा हूँ। तो सभी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसी तरह की और भी काफ़ी सारी मैं वीडियोस लाने वाला हूँ और iPhone 15, 15 प्लस की मैंने काफ़ी सारी वीडियोस डाल रखी है, वो जाकर आप देख सकते हो। मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए।
हमारे के के store dot K K world dot in पर अनबॉक्स और न्यू प्रोडक्ट्स काफी क्रेजी लूट प्राइस पर मिल रहा है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी।
उस इसके अलावा ये सबसे सस्ता आप कैसे खरीद सकते हो? इसके अलावा।